नमस्कार बहुत स्वाकत है आप सभी का मैं हूँ आपके साथ मनुतेवतिया और वक्त हो गया है दिन दहाडे का जबलपूर से इस वक्त की बड़ी खबर है और्डिनेस फैक्टरी कमर्या में ब्लास्ट हुआ है धमाके में नौ करमचारी गंभी रूप से खायल हो गए है उनको अस्पताल पहुचा दिया गया है और अभी प्रात्विक तोर पर ये जानकारी मिल रही है कि दो करमच्यारियों की इस ब्लास्ट में मौत भी हो गई है और्डिनेस फैक्टरी कमर्या में ये ब्लास्ट हुआ है धमाका ये हुआ कैसे इस बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है फुलस भी मौके पर मौझूद है और जाच परताल की जा रही है ये इस वक्त की बड़ी खबर और ये तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से एक एक करके सभी नौ घायलों को अस्पताल में भरती करा दिया क्या है हमारे सेयोगी जबुलपूर से कुलदीब बबेले स्वक्त जुड़ गए हैं कुलदीब क्या अपडेट है बताईएगा कैसे हुआ है ये बलास्ट जी खमरिया फैक्टरी में बलास्ट हुआ है और सभी जो नौ करमेचारी है उनको जबुलपूर के एक निजी अस्पताल में इलाज के लिए ले जाया गया है जहां पर उनका इलाज चल रहा है एक ख़वर और सामने आ रहा है कि दो करमेचारी हों की मौत हो चुकी हालांकि इसकी आदिकारी कुष्टी नहीं हुई है बता है जह रहा है कि खमरिया के सेक्स सेक्षन में बंफिलिंग का काम चल रहा था उसी दोरा ने धमाका हुआ है एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि खमरिया फैक्ट्री में कोई पहला हाथसा नहीं है अभी कुष समय पहले ही करमचारी को हाथसे में अपनी चान का बानी पड़ी थी अब उसके उपर एक वो जो बोकोर्स तोप की बेरल भी गिर गई थी तो कुलमला क्रेदी कहा जाए तो खमरिया फैक्ट्री में लगातार हाथसे एके बाद ही हो रहे है और करमचारीयों में इस लेकर भी खासा आकोस ब्यापत है आज के जो हाथसा होगा है उसका भी फिलाल इस पुष्ट कारण प्रबंदन की और से नहीं बता गया है नहीं तो ब्लास्ट हुआ कैसे है क्या करमचारी जो वहाँ पर काम कर रहे है उनको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं दी गई है उन्हें जानकारी नहीं है फिलाल बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी लिए